नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Digitaltyari में। मैं सौरभ भारती आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, प्लेटफॉर्म बुक को हम सॉल्व कर रहे हैं और प्लेटफॉर्म बुक में ग्रुप डी के सॉल्यूशन दे रखे हैं, railway group d के, वो लोग हम सॉल्व कर रहे हैं। और आज उसी कड़ी में हमारा उन्नीस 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 नौ दो हज़ार अठारह को शिफ्ट वन में जो पेपर आयोजित हुआ वो सामने है। आइए शुरू करें। दोस्तों, पहला सवाल है, देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मेंडलीफ के आवर्त सारणी में एक निश्चित स्थान ही पा सका। देखो ये क्या कह रहा है, आप अगर हाइड्रोजन को देखें, हाइड्रोजन देखो मेंडलीफ की आवर्त सारणी जो है वो परमाणु भार पर आधारित, बात समझ रहे, एटॉमिक वेट के ऊपर। और आगे आपने देखेंगे मोजले के आवर्त सारणी जो है वो परमाणु क्रमांक पर आधारित थी, एटॉमिक नंबर पर। हाइड्रोजन ऐसा है जिसका एटॉमिक वेट भी जो है वन है और वो एटॉमिक नंबर भी जो है वो वन है, बात समझ रहे, इसीलिए ये। पर हाँ, इसमें एक दिक्कत आई थी, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में क्या हुआ कि हाइड्रोजन का जो एटॉमिक वेट था ना, वो क्या हुआ कि one H one, one H two, one H three, तीन समस्थानिक हो गए थे हाइड्रोजन का, तो वो कभी भी हाइड्रोजन को एडजस्ट नहीं कर पाया, उसको बार बार दिक्कत आती थी, ठीक है। हालांकि एटॉमिक नंबर से चले तो हाइड्रोजन का एक नंबर फिक्स था, यानी कि पहला स्थान फिक्स था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन। नेक्स्ट देखिए, प्रोटीन संश्लेषण में क्षार इवेंट से किसका निर्माण होता है। देखो ये क्षार इवेंट का मतलब है जब ये क्षार से क्रिया करता है तो मैसेंजर आरएनए का निर्माण होता है, जिसको अपन एमआरएनए भी कहते हैं। प्रोटीन संश्लेषण की विधियां है जिसमें डीएनए का और आरएनए का निर्माण होता है। निम्न में से कौन सा उच्च तापमान पर आसानी से ऑक्सीकृत नहीं होता या जलता नहीं है। देखिए जो भी मिश्र धातुएं होती है, एलॉय होते हैं, दो धातुओं को मिलाकर जो बनाए जाते हैं, तो दो धातुएं मिलाने का उद्देश्य यही होता है कि इनका जो आपका बॉइलिंग पॉइंट है वो बढ़ जाए या फिर इनका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। तो बिल्कुल ठीक था ये। नेक्स्ट देखिए, जिन पदार्थों की ग्रंथ गंध अम्लीय या क्षारीय माध्यम में बदल जाती है उन्हें कहा जाता है। देखिए कई सारे ऐसे पदार्थ हैं जिनको अगर अपन एसिडिक मीडियम में लेके जाएंगे तो उनकी स्मेल कुछ अलग आती है, अगर बेसिक मीडियम में जाए तो स्मेल कुछ अलग आती है। तो इसने साफ लिख ही दिया है घ्राण या इन्हें ऑल्फैक्टरी सूचक कहा जाता है, इनको ऑल्फैक्टरी कहा जाता है। ऑल्फैक्टरी का मतलब है ये सूंघने से संबंधित है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सा एक सरल स्थायी उत्तक नहीं है। देखो यार ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है। आंसर है जाइलम। जाइलम जो है देखो ये सरल उत्तक नहीं है, ये मिक्स्ड उत्तक है, ठीक है, स्थायी उत्तक नहीं है ये। एक वस्तु अपनी स्थिर अवस्था से चलना प्रारंभ करती है, दो सेकंड में टी दे रखा है इन्होंने आपको, दो सेकंड है ना, में पांच मीटर प्रति सेकंड की गति प्राप्त कर लेता है। वी दे रखा है पांच मीटर पर सेकंड, तो इसका त्वरण क्या होगा, एक्सेलरेशन इसने आपको पूछा है। तो आपको यहाँ पे न्यूटन की गति के, सॉरी जो गति के समीकरण है उनका काम में लेना पड़ेगा, है ना। Equation of motion, equation of motion पहली देखते हैं, v बराबर u plus A T, है ना।
U plus A T, तो इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं v minus U upon T is equal to A. त्वरण निकालना है ना, ठीक है। अब देखो ये स्थिर अवस्था कह रहा है, स्थिर अवस्था का मतलब जो है इनिशियल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, तो v minus zero zero ही हो जाएगा। तो सीधा अपन को क्या करना है, v upon T करना है। V upon T करके देखो आ, v कितना है फाइव, टू, t कितना है, t है टू सेकेंड, टू ढाई आ जाएगा, two point five metre per second square, two point five per metre second square, C answer हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, विटके द्वारा, विटकेकर द्वारा प्रतिपादित फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में निम्न में से कौन सा शामिल नहीं है। देखो इसमें प्रोटोजोआ नहीं आता है, प्रोटोजोआ इस विटेकर द्वारा जो एनिमल किंगडम बनाया गया था और जो क्लासिफिकेशन किया गया था उसमें प्रोटोजोआ वर्ग नहीं आता है। नेक्स्ट देखिए, एक टेन केजी की वस्तु फाइव मीटर पर सेकेंड की गति से गतिमान है, वस्तु की गतिज ऊर्जा क्या होगी। गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, half M V square. Mass दे रखा है इसने आपको टेन और v दे रखा है इसने फाइव मीटर पर सेकेंड, तो फाइव का स्क्वायर कर दीजिए आप, यहाँ पे इसको काट दीजिए, दो पंजे दस, फाइव पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस जूल है आंसर, एक सौ पच्चीस, ये रहा एक सौ। नेक्स्ट देखो, विसरण के बारे में, विसरण होता है ऑस्मोसिस, इसके बारे में क्या सही नहीं है। विसरण केवल तभी संभव है जब पदार्थ के कण लगातार गतिमान अवस्था में, बिल्कुल सही है। गैसों के विसरण की दर ठोस और द्रव की तुलना में अधिक होती है, बिल्कुल सही है। जितना ज्यादा कण फैले हुए होंगे उतना उनका ज्यादा विसरण बहुत ज्यादा होगा। गैसों के विसरण की दर उनके आयतन पर निर्भर करती है, नहीं, गैसों के विसरण की दर उनके आयतन पर निर्भर नहीं करती है, उनके डेंसिटी पर करती है। मुक्त रूप से गिरना केवल निर्वात में संभव है। वैक्यूम होता है ना, वैक्यूम, देखो आप किसी भी चीज को वैक्यूम में जब गिराओगे ना तो वो फ्री फॉल होगी, मतलब फ्री हो जाएगी एकदम, है ना, वो निर्वात में ही संभव है, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट देखो, शक्ति को किस रूप में पर व्याख्यात किया जाता है। शक्ति देखो पावर, पावर होता है डब्ल्यू बाय टी, कार्य करने की दर, कार्य बटा समय। तो देखो कार्य बटा समय या कार्य करने की दर लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, कार्य करने की दर अथवा ऊर्जा स्थानांतरण की दर क्या कहलाती है, शक्ति कहलाती है, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट देखो, भारत का प्रथम वायसराय कौन बना था? देखो अट्ठारह सौ अट्ठावन में भारत पर एक नया एक्ट लागू हुआ, अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम कहते हैं, जिसके तहत ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन भारत में समाप्त हो गया और क्वीन विक्टोरिया ने शासन अपने हाथ में ले लिया। उसके बाद भारत के प्रथम वायसराय की नियुक्ति हुई, जो बनाया गया किसको, लॉर्ड कैनिंग को। नेक्स्ट देखो, निम्न में से कौन सा प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक नहीं है? क्लोरोफिल, सूर्य का प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन।
फोटोसिंथेसिस, क्लोरोफिल भी चाहिए, सूर्य का प्रकाश भी चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड भी चाहिए, ऑक्सीजन तो रिलीज होती है भाई, वो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है ना पौधों के भोजन बनाने की, तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड तो यूज आती है और बाई प्रोडक्ट के रूप में वाटर और ऑक्सीजन प्लस एनर्जी रिलीज होती है। ठीक है, नेक्स्ट, भारत का सबसे नया पर्वत कौन सा है? नया, हाँ तो ये हिमालय पर्वतमाला है। हिमालय भारत की नवीनतम पर्वतमाला है, मतलब भारत में अरावली, विंध्याचल, सतपुड़ा, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, ये सब बहुत पहले बन गए थे, हिमालय बाद में बना है। नेक्स्ट, भारत सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता और आयातक है। ओहो, आयातक भी है तो दालों का है, बिल्कुल सही है। देखो ये भारत में दालें ऐसी चीज है हम बहुत उत्पादित करते हैं, मतलब प्रोडक्शन के अंदर अपन नंबर वन है, बट फिर भी अपन को दालों का आयात करना पड़ता है, बाहर से मंगानी पड़ती है। क्यों? क्योंकि अपना कंजप्शन ज्यादा है। तीनों चीजें इसमें हैं, क्या क्या देखो, प्रोड्यूसर उत्पादक, उपभोक्ता कंज्यूमर और आयातक यानी कि इंपोर्टर, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट देखो, टंगस्टन का गलनांक यानी कि मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है? तो फिक्स है 3380 डिग्री सेंटीग्रेड, 3380 डिग्री सेल्सियस। भारत सरकार के आयकर विभाग द्वारा आय घोषणा योजना वर्ष 2016 में घोषित की गई थी, जिसके अंतर्गत प्रत्येक व्यक्ति को अपनी आय घोषित करनी होगी। नेक्स्ट देखिए, एप्पल ने आईपैड मल्टीमीडिया डिवाइस कब पेश किया? आईपैड आया था 2010 के अंदर। आईपैड मल्टीमीडिया डिवाइस जो आया था ना, बड़ा वो चौड़ा जो आता था, आईफोन नहीं कह रहा है, आईपैड कह रहा है। प्राय खबरों में रहने वाली आन सान सू की का संबंध किस देश से? देखो ये आन सान सू की जो है ये एक मानव अधिकार कार्यकर्ता रही है, लंबे समय तक इन्होंने टाइम जो है जेल में भी बिताया है। ये म्यांमार की रहने वाली है, बर्मा है ना, म्यांमार। लैंगिक प्रजनन के दौरान जब दो अलग अलग जीवाणु कोशिकाएं संयोजित होती है तो ये निर्माण करती है, युग्मनज का निर्माण करती है, एम्ब्रियो का, या जिसको आप भ्रूण कहते हो ना, एक जैसे अपने होता है ना शुक्राणु अंडाणु मिलके वो एक युग्मनज बनाते हैं, वो पूछ रहा है। विश्व बैंक का मुख्यालय, वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी, यूएसए, यूएसए की राजधानी है ना वॉशिंगटन डीसी, वहां पर स्थित है, है ना। यहां पर विश्व बैंक के साथ साथ एक आईएमएफ और है, आईएमएफ, आईएमएफ सुना है ना, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, उसका मुख्यालय भी यहीं पर वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। जब एक धातु पानी के साथ अभिक्रिया करती है तो कौन सी गैस निकलती है? हाइड्रोजन गैस निकलेगी, क्योंकि जितने भी अम्ल हैं उसमें हाइड्रोजन कंटेंट है, अलग होने वाला काम हाइड्रोजन ही करेगा, सही है। नेक्स्ट देखो, बल और विस्थापन का गुणनफल क्या कहलाता है? बल और विस्थापन, बल और विस्थापन, तो कार्य का फॉर्मूला है ना, कार्य बराबर बल इंटू विस्थापन। वर्क का फॉर्मूला है ना, वर्क, वर्क क्या है? फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, बिल्कुल ठीक है। तो ये रहा सी आंसर सही था। नेक्स्ट देखो, भारतीय संविधान के अनुसार संविधान संशोधन विधेयक संसद के किस सदन में पारित हो सकता है? देखो आपको अगर संविधान संशोधन करना है, मतलब संसद को संविधान संशोधन करना है, तो ये अनुच्छेद 368 के अंदर इसकी प्रक्रिया लिखी हुई। संशोधन, संविधान संशोधन की प्रक्रिया किसमें लिखी हुई है? अनुच्छेद 368 के अंदर, है ना। उसमें लिखा हुआ है कि अगर आपको कोई भी संविधान संशोधन करना है तो पहले लोकसभा या राज्यसभा में दो तिहाई बहुमत से पारित कराइए, फिर जहां पर वो पहले आया है वो अपने दूसरे सदन को भेजेगा। मतलब जैसे लोकसभा में पहले बिल आया है तो वो दो तिहाई बहुमत से पारित करेगा, फिर राज्यसभा को भेजेगा, फिर राज्यसभा भी उसको दो तिहाई बहुमत से पारित करेगा और फिर राष्ट्रपति के पास भेजेगा, फिर राष्ट्रपति जब उसके ऊपर साइन कर देगा तब फिर वो कानून बनेगा। तो दोनों सदनों के अंदर अलग अलग पारित कराना जरूरी है। कितना? दो तिहाई बहुमत से। नेक्स्ट देखो, उस प्रक्रिया का नाम क्या है जिसके द्वारा कोई धातु अपने आसपास उपस्थित नमी एसिड द्वारा प्रभावित होती है? अच्छा, इसको संक्षारण बोलते हैं भाई। ये ये लोहे पे जंग लग जाना है ना, कॉपर का और काफी सारी चांदी का, ये काली पड़ जाती है पड़ी पड़ी है ना, इनके ऊपर ऑक्साइड की परत आ जाती है, इसे संक्षारण कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, ऐसे पूर्व खिलाड़ी जिन्होंने बीते वर्षों में खेलों में देश के लिए गौरवपूर्ण प्रदर्शन किया है परंतु वर्तमान में गरीबी की स्थितियों में जीवन व्यतीत कर रहे हैं, इनकी सहायता के लिए उन्नीस सौ बयासी में, अच्छा ये तो बनाया गया था राष्ट्रीय कल्याण निधि। क्या बनाई गई थी? राष्ट्रीय कल्याण निधि, जिसके तहत वे ऐसे खिलाड़ी जो जिन्होंने देश का नाम ऊंचा किया परंतु बाद में फिर जब वो उनका एक गेम का दौर होता है ना वो खत्म हो गया, अब कुछ काम नहीं है या फिर वो मुश्किल से अपना जीवन यापन कर रहे हैं, तो सरकार उनको सुविधा देगी। निम्नलिखित धातुओं में से कौन सी कक्षीय तापमान पर द्रव अवस्था में होती है? कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? पारा पाई जाती है ना, मरकरी। आसान सवाल था। पचहत्तरवें गोल्डन अवार्ड्स में निम्नलिखित में से किसे सेसिल बी डेमिल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? देखिए ये पुरस्कार मिला था ओपरा विनफ्रे को। ओपरा ओपरा विनफ्रे जो है एक बहुत प्रसिद्ध टॉक शो चलाते हैं जिसमें इन्होंने अब तक मतलब हॉलीवुड की लगभग सभी बड़ी बड़ी हस्तियों को, ऑलमोस्ट विश्व की सब बड़ी बड़ी हस्तियों को उस टॉक शो में आमंत्रित किया हुआ है ओपरा विनफ्रे। भारतीय फिल्म निर्देशक गुरुदत्त का वास्तविक नाम क्या था? गुरुदत्त की एक फिल्म है प्यासा, इसको तो ऑल टाइम मतलब ग्रेटेस्ट हिट पिक्चर में मतलब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया हुआ है। इनका पूरा नाम था वसंत कुमार शिवशंकर पादुकोण। नेक्स्ट देखिए, जलियांवाला बाग सामूहिक हत्याकांड किस वर्ष हुआ? देखो जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? तेरह अप्रैल 1919 को, बैसाखी वाले दिन हुआ था, तेरह अप्रैल 1919, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ऑक्टेट का न्यूलैंड सिद्धांत केवल तक लागू होता था। देखो ये सिर्फ कैल्शियम तक चलता है, ऑक्टेट रूल होता है ना, ऑक्टेट रूल जिसमें दो आठ अठारह ऐसे चलते हैं। ऑक्टेट कहता था भाई कोई भी जो होगा ना उसकी बाहरीतम कोश में जब तक आठ अधिकतम इलेक्ट्रॉन आएंगे तब तक वो स्थायी होगा, बट ये कैल्शियम तक ही लागू होता है। नेक्स्ट देखिए, द्रव्यमान 400 किलोग्राम की बंदूक के संवेग की गणना करें जब इसका प्रतिघात वेग 0.25 मीटर पर सेकेंड। ओके ओके ठीक है, ये संवेग होता है ना, संवेग, संवेग का फॉर्मूला होता है द्रव्यमान गुणा वेग। क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी। तो मास दे रखा है 400 किलोग्राम, ठीक है, और प्रतिघात वेग दे रखा है, v दे रखा है 0.25, दो हटा दो नीचे आ जाएगा क्या, दो जीरो पच्चीस चौक सौ, सौ है क्या? हाँ अच्छा, इसका मात्रक भी देखना पड़ेगा क्या अपन को। तो द्रव्यमान का मात्रक है केजी और वेलोसिटी का मात्रक है metre per second, metre per second. तो ऊपर चला जाएगा सेकंड, तो ये सेकंड माइनस वन हो जाएगा, तो hundred K G M second minus one, ये रहा, सही है, कर सकते हो ना, ये तो कुछ नहीं है, मात्रक निकालना होता है भाई। क्या है, एम डॉट वी है ये, एम का क्या है केजी और वी का क्या है मीटर पर सेकंड। अब इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, KG into metre into second, ऊपर लेके आ जाओ इसको तो माइनस वन एक इस पर पावर आ जाती है, बाकी तो अपन ने गुणा भाग कर ही लिया था। नेक्स्ट देखो, दक्षिण एशियाई खेल परिषद का गठन कब हुआ है? देखो दक्षिण एशियाई खेल परिषद का गठन हुआ है 1983 में, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट देखो, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक वस्तु को एक अवतल दर्पण के सामने उसके फोकस बिंदु और वक्रता केंद्र के बीच स्थित एक बिंदु पर रखा गया है, निर्मित होने वाली छवि होगी। देखो अवतल दर्पण जब भी होता है ना, अवतल दर्पण, तो अवतल दर्पण से हमेशा एक तो वास्तविक प्रतिबिंब बनेगा पर उल्टा बनेगा, बिल्कुल ठीक है, डी बिल्कुल ठीक है यार। अवतल दर्पण पूछ रहा है ये, अवतल लेंस नहीं पूछ रहा है, लेंस होता ना तो सीधा हो जाता, पर लेंस में इमेज सीधी बनती है, दर्पण में हमेशा ये उल्टी बनती है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, यांत्रिक ऊर्जा होती है, यांत्रिक ऊर्जा यानी कि मैकेनिकल एनर्जी, कार्य करने की दर के बराबर किसी गतिमान वस्तु द्वारा अवशोषित ऊर्जा, किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग, यांत्रिक कार्यों के दौरान ऊर्जा। इसमें डी आंसर सही मानना पड़ेगा यार अपन को, डी आंसर, क्योंकि कोई भी आप मैकेनिकल वर्क करते हो ना उसमें कैसी भी एनर्जी हो सकती है ना। हालांकि सी भी आंसर इसका बहुत क्लोज लग रहा है, बट अपन डी के साथ जाएंगे, डी आंसर बिल्कुल ठीक है। आप कोई भी ऐसा काम कर रहे हो जिसमें कोई मोशन होता है, है ना, कोई भी गति होती है, तो वहां पर आपको यांत्रिक ऊर्जा मिलेगी, वहां पर गतिज ऊर्जा भी हो सकती है, स्थितिज ऊर्जा भी हो सकती है। नेक्स्ट देखो, अणु शब्द किसने प्रतिपादित किया था? देखो अणु शब्द दिया था ये डेमोक्रिटस ने, मतलब ये रोमन थे, और शायद ईसा से पहले इन्होंने ये शब्द दे दिया था, एटम शब्द। उन्होंने बताया था कि भाई हर पदार्थ जो है बहुत छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है, सबसे छोटा पार्ट जो है वो अणु या एटम कहलाता है। ओके, तो ये हमारा शायद आखिरी सवाल था। तो दोस्तों ये था हमारा आज का पेपर। आई होप आपको कुछ नई चीज़ें जानने को मिली होंगी। आप देख लीजिए इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, साइंस के क्वेश्चन बहुत अच्छे स्तर के आते हैं, आपको थोड़ा उनकी तैयारी करके जाना पड़ेगा। ओके, चलो मिलते हैं फिर वापस नेक्स्ट क्वेश्चन में। आ, इस यहाँ पर इतना ही।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.